नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। लोकसभा चुनाव से पहले बिहार विधान परिषद के 11 सीटों के लिए होने वाले चुनावों के लिए RJD ने अपने उम्मीदवारों के नामों की सूची जारी कर सभी को चौंका दिया है। राजनीतिक गलियारों में इसकी काफ़ी चर्चा है और लोग इसे lalu prasad yadav के मास्टर स्ट्रोक के तौर पर देख रहे हैं। पार्टी के इस फैसले से पार्टी के कार्यकर्ता बेहद ही खुश हैं। RJD सुप्रीमो lalu prasad yadav ऐसे ही चौंकाने वाले फैसले के लिए जाने जाते हैं। ये कोई पहली बार नहीं जब lalu prasad yadav ने राजनीति के पीच पर मास्टर स्ट्रोक लगाकर अपने विरोधियों को चारों खाने चित कर दिया हो। लालू की राजनीतिक कुशलता बताने से पहले हम आपको ये बता दें कि RJD ने 21 मार्च को होने वाले दो वर्षीय MLC वार्षिक चुनाव के लिए जिन नामों की घोषणा की है, उनमें पहला नाम विधान परिषद में विरोधी दल की नेता राबड़ी देवी, दूसरा नाम RJD के वरिष्ठ नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी का है, तीसरा नाम उर्मिला ठाकुर का है, तो चौथा भाकपा माले की शशि यादव हैं और पांचवा नाम RJD के सैयद फैसल अली का है। tejashwi yadav ने इन सभी को पार्टी की ओर से शुभकामनाएं दी है। तो RJD ने MLC चुनाव के लिए जिन पांच नामों की घोषणा की है, उनमें दो यादव, दो मुस्लिम और एक नाई जाति से हैं। और इसके अलावा बात सिर्फ जातीय समीकरण तक सीमित नहीं है। RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद ने अपने इस फैसले के जरिए राज्य के लोगों को ये भी बताने की कोशिश की है कि राज्य की आधी आबादी यानी कि महिलाओं के हक और अधिकार का RJD पूरा ख्याल रखती है। MLC उम्मीदवारों के चयन में लालू प्रसाद ने पांच में से तीन महिला प्रत्याशी को मैदान में उतारा है और वहीं दो मुस्लिम चेहरों पर दांव खेला है। यही नहीं, महिला अधिकारों को ध्यान में रखकर लालू प्रसाद ने इन उम्मीदवारों के नामों की घोषणा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन की है। साफ है, lalu prasad yadav अपनी पार्टी की छवि महिला संरक्षक के तौर पर पेश करने की कोशिश की है। दरअसल lalu yadav की ओर से बिहार विधान परिषद चुनाव के उम्मीदवारों के चयन में कई तरह के गणितों को एक साथ साधा गया है। उन्होंने मुस्लिम और महिलाओं के अलावा पिछड़ी, अति पिछड़ी, जाति के वोट बैंक का भी ख्याल रखा है। सियासी जानकार की माने तो लालू के ऐसा करने के पीछे स्पष्ट और साफ कारण है कि lalu yadav आगे चलकर ये कहेंगे कि उन्होंने सिर्फ राजनीति के लिए नहीं बल्कि ऐसा करके दिखा दिया कि वे अति पिछड़ों के असल में हितैषी हैं। हम आपको बता दें कि RJD सुप्रीमो lalu prasad yadav ने MLC के उम्मीदवारों के चयन में बहुत ही बड़ी कुशलता दिखाई है। rabridevi और उर्मिला ठाकुर को भेज महिला कोटे के साथ-साथ पिछड़ी और अति पिछड़ी जाति का जो गणित है उसे बिठाया है। इतना ही नहीं, सीपीआई माले से भी शशि यादव को विधान परिषद भेज, अ, पांच सीटों में से तीन महिलाओं को MLC का टिकट दे दिया। गणना के लिए दो यादव और एक पिछड़ा और आधी आबादी के नाम पर पांच सीटों में से तीन आधी आबादी के नाम। हम आपको बता दें कि बिहार विधान परिषद में RJD के मौजूदा कुल बारह सदस्य हैं और इक्कीस मार्च को होने वाले बिहार विधान परिषद के चुनाव के बाद इनकी संख्या भाकपा माले की शशि यादव को मिलाकर कुल पंद्रह हो जाएगी, जिनमें मुस्लिम चार, भूमिहार तीन, राजपूत दो, यादव दो, अति पिछड़ा एक, अनुसूचित जाति एक, ब्राह्मण एक और एक वैश्य शामिल हैं। RJD का दावा है कि उसने बिहार विधान परिषद में माए और बाप को ध्यान में रखकर फैसला लिया है और विधान, अ, परिषद में अगड़ा, पिछड़ा, अति पिछड़ा, गरीब और आधी आबादी का ख्याल रखा गया है। इसमें घाट पर कपड़ा धोने वाली महादलित समाज की मुन्नी रजक तो अति पिछड़ा समाज नाई की बेटी उर्मिला ठाकुर भी हैं। यही नहीं, बेहद ही गरीब परिवार से आने वाले पार्टी के कार्यकर्ता मोहम्मद शोएब भी हैं। पूर्व में अति पिछड़े वर्ग के रामबली चंद्रवंशी की सदस्यता जाने के कारण RJD की एक सीट घट गई है। उन्हें भी दो वर्ष पहले RJD ने विधान परिषद भेजा था। तो भले ही RJD माई बाप की पार्टी होने का दावा करती हो, लेकिन पार्टी ने विधान परिषद चुनाव में उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया, उसे देखते हुए साफ है कि अभी भी पार्टी का भरोसा एम बाई पर ही ज़्यादा है। यही वजह है कि दो मुस्लिम को बिहार विधान परिषद भेजा गया। इनमें पार्टी के वरिष्ठ नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी तो नए नेता फैसल अली हैं। हम आपको बताते चलें कि ये वही सैयद फैसल अली हैं जो 2019 में शिवहर लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ चुके हैं। वहीं RJD सुप्रीमो lalu prasad yadav ने mahagthbandhan के सबसे मजबूत दल माले के शशि यादव को उम्मीदवार बना भी बड़ा संदेश देने का काम किया है। इससे पहले राज्यसभा चुनावों में पार्टी ने कांग्रेस के अखिलेश सिंह को राज्यसभा भेजने का काम किया था। जाहिर है RJD सुप्रीमो lalu prasad yadav ने लोकसभा चुनाव से पहले सभी को साधने की कोशिश की है और अपने इस कोशिश के जरिए उन्होंने सोशल इंजीनियरिंग की बात कर रही bjp को करारा जवाब दे दिया है। bjp को इससे पहले lalu yadav मजदूरी करने वाली, पत्थर तोड़ने वाली कई ऐसी महिलाओं को लोकसभा और विधानसभा पहुंचा चुके हैं। वर्तमान में कपड़ा धोने का काम करने वाली मुन्नी रजक इसकी मिसाल हैं। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना बहुमूल्य सुझाव और विचार जरूर दें। धन्यवाद।